हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का TS Education Center में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे सामान्य ज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर जो आपके सभी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का पहला क्वेश्चन है, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? इसका सही answer है यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष हुआ? इसका सही answer है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में हुआ। अगला क्वेश्चन है, यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई? इसका सही answer है यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया की स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में हुई। अगला क्वेश्चन है, सार्वजनिक क्षेत्रों में बैंकों में से कौन सा बैंक सबसे बड़ा बैंक है? इसका सही answer है सार्वजनिक क्षेत्रों में भारतीय स्टेट बैंक सबसे बड़ा बैंक है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आवास विकास बैंक किसकी सहयोगी संस्था है? इसका सही answer है राष्ट्रीय आवास विकास बैंक भारतीय रिजर्व बैंक की सहयोगी संस्था है। अगला क्वेश्चन है, डेविस कप का संबंध किस खेल से है? इसका सही answer है डेविस कप का संबंध टेनिस से है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय बाजार में जिस मुद्रा की आपूर्ति मांग की अपेक्षा कम होती है कैसी मुद्रा कहलाती है? इसका सही answer है अंतर्राष्ट्रीय बाजार में जिस मुद्रा की आपूर्ति मांग की अपेक्षा कम होती है वह हार्ड करेंसी कहलाती है। अगला क्वेश्चन है, 1955 में इंपीरियल बैंक का राष्ट्रीयकरण कर किस बैंक की स्थापना की गई? इसका सही answer है 1955 में इंपीरियल बैंक का राष्ट्रीयकरण कर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना की गई। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक को अन्य किस नाम से अधिक जाना जाता है? इसका सही answer है अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक को विश्व बैंक के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारत के विदेशी विनिमय संचय का प्रतिरक्षक कौन है? इसका सही answer है भारत के विदेशी विनिमय संचय का प्रतिरक्षक भारतीय रिजर्व बैंक है। अगला क्वेश्चन है, किसी देश द्वारा आयातों पर लगाए गए कर को क्या कहते हैं?
इसका सही answer है किसी देश द्वारा आयातों पर लगाए गए कर को टैरिफ कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, सूती वस्त्र उद्योग के क्षेत्र में भारत का बोस्टन किस नगर को कहा जाता है? इसका सही answer है सूती वस्त्र उद्योग के क्षेत्र में भारत का बोस्टन अहमदाबाद को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कोष में सर्वाधिक धन किस माध्यम से जमा होता है? इसका सही answer है राष्ट्रीय कोष में सर्वाधिक धन उत्पाद शुल्क के माध्यम से जमा होता है। अगला क्वेश्चन है, मेरा संघर्ष किसकी जीवनी है? इसका सही answer है मेरा संघर्ष एडोल्फ हिटलर की जीवनी है। अगला क्वेश्चन है, बुली शब्द किस खेल में प्रयोग होता है? इसका सही answer है बुली शब्द हॉकी में प्रयोग होता है। अगला क्वेश्चन है, एनसीसी की स्थापना किस वर्ष हुई? इसका सही answer है एनसीसी की स्थापना 1948 ईस्वी में हुई। अगला क्वेश्चन है, सशस्त्र सेना झंडा दिवस कब मनाया जाता है? इसका सही answer है सशस्त्र सेना झंडा दिवस 7 दिसंबर को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, खुदा बख्श पुस्तकालय कहाँ स्थित है? इसका सही answer है खुदा बस बख्श पुस्तकालय पटना में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, अभिज्ञान शाकुंतलम के लेखक कौन थे? इसका सही answer है अभिज्ञान शाकुंतलम के लेखक कालिदास थे। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार का संवैधानिक मुखिया कौन होता है? इसका सही answer है भारत सरकार का संवैधानिक मुखिया राष्ट्रपति होता है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर भी करें।